hello friends, आज मैं आप लोगों को हमारे राजस्थान की ट्रेडिशनल साड़ी पहनना बता रही हूँ, वो भी दो डिफरेंट तरीके से, जिसे हम यहाँ पीला कहते हैं। लोकल लैंग्वेज में पीला कुछ इस तरह कहते हैं। पीला एक ट्रेडिशनल साड़ी है। तो सबसे पहले हमें पेटीकोट पहन लेना है, जो भी आप पहनना चाहते हैं साड़ी के मैचिंग का, क्योंकि साड़ी में दो कलर है तो मैंने रेड कलर लिया है। आपको जहाँ कंफर्ट रहता है, आप जहाँ अपना पेटीकोट बांधते हैं, नाभि के ऊपर या नाभि के नीचे, तो आप वहाँ अपना पेटीकोट बाँध लें। और अगर पेटीकोट ज़्यादा लंबा है तो आप उसे कुछ इस तरह उलट लें, पर उलटना आपको सिर्फ बीच में, यानी फ्रंट और बैक के बिल्कुल बीच में से उलटना है। आपको आपकी कमर के दोनों कॉर्नर में से नहीं उलटना है, क्योंकि अगर वहाँ से भी आप पेटीकोट को उलट देते हैं तो कुछ इस तरह दोनों कॉर्नर में छोटा हो जाता है। फ्रंट से उलटते हैं तो वो इतना छोटा नहीं होता है, पर अगर हमने उसे कॉर्नर से उलट दिया तो वो थोड़ा छोटा हो जाता है। तो इसलिए जब भी आप पेटीकोट पहने और वो लेंथ में ज़्यादा है तो आप सिर्फ उसे फ्रंट से थोड़ा अपने पेटीकोट के अंदर टक करें और पीछे से थोड़ा फोल्ड करें। पेटीकोट का बेल्ट आपको हमेशा टाइट बांधना है और बांधते वक्त ये ध्यान रखना है कि पेटीकोट का बेल्ट थोड़ा कमज़ोर ना हो, क्योंकि अगर वो कमज़ोर होता है तो वो कभी भी टूट सकता है। तो जब भी आप साड़ी या पेटीकोट पहनते हैं तो बेल्ट को हमेशा ध्यान में रखें, क्योंकि कई बार ऐसे इंसिडेंट हो जाते हैं कि चलते वक्त या कोई और एक्टिविटी करते वक्त ये बेल्ट अपने आप टूट जाता है, क्योंकि ये कमज़ोर होते हैं। इन्हें टाइट बांधना है और शू की लेस जिस तरह हम बांधते हैं उस तरह बांधना है ताकि खोलने में ये आसानी रहे, क्योंकि अगर हमने बिना किसी सर्कल के से बांध दिया तो ये टाइट बनता है और खुलने में नहीं आएगा। जैसा कि मैं आपको बता रही थी कि हमें अगर हमारा पेटीकोट लंबा है तो हमें उसे आगे से और पीछे कमर में से कुछ इस तरह से अंदर की तरफ टक करना है, बट साइड में से नहीं करना है। कहने का मतलब चारों तरफ से पेटीकोट को फोल्ड नहीं करना है। अगर हमने कमर से इसे फोल्ड कर दिया तो ये और भी ज़्यादा छोटा हो सकता है। ये मैंने साड़ी के ऊपर पहन के बताया, क्योंकि हम जो साड़ी पहनने वाले हैं उसके नीचे फॉल होता है, तो ये बाकी का एरिया वो फॉल कवर कर लेगा। ये मैंने हमारे राजस्थान की ट्रेडिशनल साड़ी पीड़ा ली है। हमारे यह रिवाज़ है कि जब भी किसी लेडी के फर्स्ट बेबी होता है तो वो बेबी होने के बाद पीले की साड़ी पहन सकती है। इसके अलावा वो कभी नहीं पहनती है। कंवारी गर्ल्स भी ये साड़ी नहीं पहनती है, तो जिसके कोई बेबी नहीं होता है वो भी ये साड़ी नहीं पहनती है। बेबी होने के बाद ही आपको ये साड़ी पहन पहनने को दी जाती है। तो हम साड़ी पहनने पे आते हैं तो ये जो फॉल है ये नीचे की साइड होता है, तो ये इस एरिया को हमें नीचे रखना है और इसके जस्ट ऊपर वाले से हमें फर्स्ट कॉर्नर लेना है और उसे थोड़ा सा आपको या तो गांठ लगा लेनी है या थोड़ा सा ज़्यादा कपड़ा अंदर की तरफ टक करना है। ऐसा करने से वो कपड़ा बार बार पैरों में नहीं आएगा और धीरे धीरे करते हुए आपको साड़ी का कपड़ा टक करना है। एक साथ पूरा कपड़ा कभी टक मत करें, ना ही किसी को सजेस्ट करें, क्योंकि वो कपड़ा बिल्कुल भी सही से टक नहीं होता और वो वापस बाहर आ जाता है। या तो आपको साड़ी पहनने में दिक्कत होती है या साड़ी बार बार खुलती रहती है। इस तरह आपको फ़र्श को टच करती हुई साड़ी पहननी है कि जो हमारी साड़ी का फैब्रिक है वो फ़र्श को टच करता रहे। और हमने जहाँ बेल्ट बांधा था यानी फर्स्ट पॉइंट स्टार्ट किया था साड़ी पहनने से पहले, हमें वहीं तक ही साड़ी को टक करना है। यहाँ तक हम अच्छे से साड़ी को टक करने के बाद आपको फर्श की तरफ भी देखते हुए जाना है चारों तरफ कि कहीं से साड़ी ऊपर तो नहीं हो गई है। भले उसका बॉर्डर आपको ऊपर से अलग लगे पर आपको फर्श की तरफ ध्यान देना होगा हमेशा कि साड़ी चारों तरफ से इक्वल है, क्योंकि सबसे बड़ी मेन प्रॉब्लम अगर इक्वल नहीं हुई तो वो चलते वक्त आपके पैर दिखाई देंगे और वो ज़रूरत से ज़्यादा ऊपर हो जाएगी। अब हम नेक्स्ट कर रहे हैं, हमारा पल्लू ले रहे हैं। ऊपर की साइड से ही फैब्रिक को पकड़ना है, साड़ी के कपड़े को लेते हुए हमारे कमर के एक राउंड करते हुए हमारे शोल्डर पर उसे रखना है। आप घुटने से नीचे या थोड़ा ऊपर या इक्वल अपने नी तक का आप पल्लू ले सकते हैं, जितना भी आपको कंफर्टेबल रहे। और इस तरह से ये साड़ी का ऊपर वाला हिस्सा है जिसे अपने कमर के राउंड करते हुए आपको कुछ इस तरह आना है और एक सिंपल सी सेफ्टी पिन यहाँ लगानी है। ये सेफ्टी पिन बहुत ही इम्पॉर्टेंट होती है, ये बहुत चीज़ों में आपकी हेल्प करती है। फर्स्ट ये है कि आपको चलने में किसी भी तरह की दिक्कत होती है साड़ी पहनने के बाद, तो इस तरह से आप पिन लगा के फिर साड़ी पहनते हैं या प्लेट्स बनाते हैं तो आपको चलने में कभी दिक्कत नहीं आने वाली है। सेकंड है, ये आपको बॉडी शेपर का भी लुक देता है, एकदम परफेक्ट साड़ी बनती है और बहुत ही अच्छा लुक देती है। अब हम कमर की प्लेट्स बनाना स्टार्ट कर रहे हैं। इतना फैब्रिक छोड़ने के बाद हमें फर्स्ट प्लेट बनानी है। उस फैब्रिक को हमें नहीं लेना है, जो हमने दूसरे हाथ में फैब्रिक ले रखा है हमें वही फैब्रिक लेना है। अब हमें धीरे धीरे करते हुए इसकी प्लेट्स बनानी है। चूँकि ये चरक की साड़ी है, ये जल्दी से फिसलेगी नहीं, तो हम आराम से इसकी प्लेट्स बना सकते हैं, क्योंकि कई साड़ियाँ होती है प्लेट्स बनाते वक्त बार बार हाथ से निकलती है। तो कुछ आप इस इस तरह इजीली धीरे धीरे प्लेट्स बनाएं, क्योंकि स्टार्टिंग में प्लेट्स बनाना बहुत मुश्किल होता है। और इस बात का ध्यान रखें कि ये प्लेट्स ऊपर से इक्वल रहे, भले ही लंबाई में आगे पीछे हो जाए कोई बात नहीं, बट ऊपर से ये इक्वल होनी चाहिए ताकि ये छोटी बड़ी ना लगे साड़ी में ड्रॉप करने के बाद। मिनिमम पाँच प्लेट्स बनती है किसी भी साड़ी में अगर आपने उसमें से ब्लाउज़ निकाला हुआ है। प्लेट्स को इक्वल करने के बाद आपको यहाँ पर एक सेफ्टी पिन लगा देनी है। हमेशा बड़ी पिन का यूज़ करें, क्योंकि छोटी पिन्स क्या होती है अक्सर खुल जाती हैं। तो अब पिन लगाने के बाद भी एक बार वापस से इन प्लेट्स को इवन कर ले ऊपर की तरफ, क्योंकि टक करने के बाद अगर कोई प्लेट्स गलती से नीचे रह गई तो वो वापस निकल आएगी। और इसे टाइटली पकड़ के अपने पेटीकोट के अंदर टक कर लें। टक करते वक्त फ़र्श पर नज़र रखें कि प्लेट्स फ़र्श को टच करती हुई होनी चाहिए। अगर प्लेट्स फ़र्श के ऊपर रहीं तो वो चलते वक्त और भी ऊपर लगेंगी और साड़ी का पूरा लुक ख़राब हो जाएगा। तो जब भी आप टक करें, पूरी लेंथ में लें और साड़ी पहनने से पहले आप अगर बाहर जा रही हैं, कहीं भी कोई भी इवेंट, पार्टी और शादी वगैरह में, किसी भी सेरेमनी में तो आप स्लीपर पहले पहन लें, उसके बाद ही आप साड़ी पहनें। तो उसके बाद आप प्लेट्स को कुछ इस तरह से इवन करते हुए सीधे देखें, सीधे अपनी हाइट को सीधे स्ट्रेट करें और उसे अपने पेटीकोट में टक कर लें। आप चाहे तो इन प्लेट्स को एक सेफ्टी पिन से सिक्योर कर सकते हैं और साइड में जो भी कपड़ा रह जाता है उसे अंदर की तरफ टक कर लें। प्लेट्स को अगर हम कुछ इस तरह करते हैं, थोड़ा सा फैलाते हुए रखते हैं, ये ऊपर से दिखाई नहीं देगी पर फैलाने से इनका एक प्लस पॉइंट ये होता है कि ये नीचे से थोड़ी आ, आ, एक अच्छा लुक देती हुई दिखेंगी। आप ये ट्रिक ट्राई करके देखना एक बार। किसी भी साड़ी में आप प्लेट्स को थोड़ा थोड़ा सा इस तरह दूर करके एक सेफ्टी पिन लगाते हैं तो ये सच में ही एक बहुत अच्छा लुक देती है और आपको चलने में भी किसी तरह की दिक्कत नहीं आती। अक्सर क्या होता है, पेटीकोट और प्लेट्स दोनों साथ हो जाती है और चलते वक्त ऐसा लगता है कि आगे नहीं चला जा रहा है, साड़ी टाइट हो गई है। तो कुछ इस तरह से आप पहनते हैं, प्लेट्स बनाते हैं तो साड़ी कभी भी टाइट नहीं होगी। अब हम शोल्डर की प्लेट्स बना रहे हैं तो इस फैब्रिक को आपको अच्छे से इवन करते हुए अपने शोल्डर पर रखना है कि हमें प्लेट्स कितनी बनानी है। मैं यहाँ आपको एक बार फ्री पल्लू भी बता रही हूँ कि हम हमारी ट्रेडिशनल साड़ी को फ्री पल्लू किस तरह कैरी कर सकते हैं। ये साड़ी मैंने साड़ी के ऊपर ही पहनी है तो हम साड़ी के ऊपर भी कुछ इस तरह फ्री पल्लू साड़ी पहन सकते हैं जो कि एक बहुत अच्छा लुक देती है। थोड़ा शोल्डर से नीचे एक सेफ्टी पिन लगानी है और एक बड़ी प्लेट आपको यहाँ बनानी है क्योंकि साड़ी का फैब्रिक बहुत चौड़ा है, हम इतने चौड़े फैब्रिक को नहीं संभाल सकते हैं। तो इसलिए हम यहाँ एक सिंपल सी बड़ी प्लेट बनाएंगे और उसे एक सिंपल सी सेफ्टी पिन से अटैच कर देंगे ताकि हमें ज़्यादा फैब्रिक को संभालना ना पड़े, प्लेट कुछ छोटी हो जाए और एक अच्छा लुक भी दे। क्योंकि ज़्यादा बड़ा होता है तो वो बार बार हाथ से नीचे की तरफ आता है पल्लू। तो हम इस तरह से एक प्लेट बना के उसे अंदर की तरफ से ब्लाउज से अटैच कर सकते हैं। ऐसा करने से वो ज़्यादा चौड़ा भी नहीं होगा और एक लुक भी अच्छा देगा। तो कुछ इस तरह से हाँ आज हमने ट्रेडिशनल साड़ी को फ्री पल्लू में कन्वर्ट किया है। ये एक सिंपल साड़ी है और एक ये बहुत ही अच्छा लुक दे रही है। आई होप आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज़ अभी एक लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट मैं आपको बताती हूँ कि हम इसी साड़ी में प्लेट्स किस तरह बना सकते हैं।
अब हम शोल्डर की प्लेट्स बनाने वाले हैं। ये साड़ी प्लेट्स में भी बहुत ही अच्छा लुक देती है। तो प्लेट्स को कुछ इस साइज़ में मैंने लिया है क्योंकि ये बहुत अच्छी लगती है। प्लेट्स आपको जिगजैग तरीके से बनानी है अपने थंब और अपने फिंगर की मदद से कुछ इस तरह जिगजैग करते हुए आप इन्हें रफली भी बना सकते हैं क्योंकि ये शोल्डर पर अटैच नहीं होगी। जो शोल्डर पर अटैच होगी हम उसे अच्छी तरह अटैच सेट करेंगे। तो इसमें एक बात ये होती है कि दोनों ही साइड राइट हैंड साइड या दोनों ही लेफ़्ट हैंड साइड नहीं होती है। जो ऊपर की प्लेट होती है वो हमारी लेफ़्ट हैंड साइड होती है और जो नीचे की प्लेट होती है वो राइट हैंड साइड होती है। क्योंकि हम उल्टे पल्ले की साड़ी पहन रहे हैं तो जो सबसे नीचे वाली प्लेट होगी वो ऊपर आएगी और सबसे मतलब साड़ी के ऊपर वाला फैब्रिक वो नीचे की तरफ आएगा और वो हमारे राइट हैंड की तरफ फेस करता हुआ होगा। कुछ इस तरह अब हमें प्लेट्स को सेट करना है धीरे धीरे करते हुए। एक आइडिया जो हमने ले लिया कि हमारी फर्स्ट प्लेट इतनी है तो बाकी की प्लेट्स को भी हमें इतना ही लेना है। कोशिश करें कि आपने जो प्लेट सोची है जितनी चौड़ाई में उतनी ही लें, क्योंकि ये अपने आप छोटी बड़ी हो सकती है, हो जाती, क्योंकि हम इन्हें धीरे धीरे बनाते हैं, सीखते वक्त ऐसी दिक्कत आ जाती है साड़ी पहनने में। तो अब हमने वो पॉइंट ढूंढ लिया है जहाँ हमें हमारे ब्लाउज़ में साड़ी को अटैच करना है। तो उसी जगह से अब हम प्लेट्स को बिल्कुल सही से सेट करेंगे और हमारे ब्लाउज़ हमारे शोल्डर से थोड़ा नीचे की तरफ होते हुए वहाँ एक सेफ्टी पिन लगाएंगे। अब एक मैं आपको यहाँ ट्रिक बताने वाली हूँ, एक बहुत ही अच्छी बात है जो आपको पता होनी चाहिए। जब भी आप शोल्डर की प्लेट्स कुछ इस तरह बनाती हैं तो हमेशा जो भी पिन आप इस जगह लगाती हैं जहाँ मैंने हाथ पकड़ रखा है, कभी भी आप इस जगह पिन ना लगाएं, थोड़ा सा अपने बाजू के पास होते हुए लगाएं, क्योंकि आप जितना इसे अपने नेक की तरफ होते हुए सेफ्टी पिन लगाएंगे तो वो साड़ी उतना ही इधर भागेगी। तो आप इससे अच्छा थोड़ा सेफ्टी पिन को अपने दूसरे हाथ के शोल्डर के पास लगाएं, यानी कि लेफ़्ट हैंड के शोल्डर के पास लगाएं। तो ऐसा करने से साड़ी कुछ इस तरह से लुक देगी और ये बहुत ही अच्छा होगा। अगर आप अपने नेक की तरफ पिन लगाते हैं तो वो नेक की तरफ जाएगी और जो आपके चेस्ट का साइड का पार्ट है वो इसी तरह दिखाई देता रहेगा। तो इससे अच्छा है आप अपने लेफ़्ट हैंड के शोल्डर की तरफ ही सेफ्टी पिन लगाएं। तो हमारी साड़ी रेडी है। हमने हमारी ट्रेडिशनल साड़ी को प्लेट्स में और फ्री पल्लू में दोनों ही तरह से आज वियर करके देखा है। ये बहुत ही अच्छा लुक देती है। ये बहुत ही सिंपल साड़ी है, इसमें ऊपर नीचे दोनों ही तरफ सेम बॉर्डर है। तो जब भी आप सेम बॉर्डर वाली साड़ी वियर करते हैं तो हमेशा फॉल को देखकर ही साड़ी को पहने कि फॉल किस साइड है। फॉल हमेशा नीचे की तरफ आता है और उसके सिंपल वाला ऊपर की तरफ। आई होप आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो। अगर आप इस तरह पल्लू भी लेती हैं सिर पे तो पल्लू का ये वाला पार्ट पकड़ के अपने प्लेट्स में कुछ इस तरह सेफ्टी पिन से अटैच कर सकते हैं। ऐसा करने से पल्लू बार बार सिर से नीचे नहीं गिरेगा और आप आसानी से पल्लू को सिर पे कैरी कर सकती हैं। आज मैंने आपको जितना हो सकता है साड़ी पहनने का एक बहुत ही इजी तरीका बताया है। सभी वो टिप्स कवर करने की कोशिश की है जो कि एक साड़ी पहनने में आपको मदद करते हैं। तो इसी के साथ अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट बॉक्स में बताना कि आपके क्या क्या सजेशंस हैं और मुझे किस तरह और भी बेहतर अपनी वीडियोस को करना चाहिए। Thank you so much for watching. Bye bye.